घटना इसने पहले भी घटी हैगी तो जैसे मैंने हाउस में भी कहा 1974 में एक रतन चंदर गुपता उन्होंने स्लोगन भी रेज किया और पिस्टूल था उनके साथ और वन अबजेक्ट लुकिंग लेक बॉम ये तो जो इसमें है उनके जो रिकॉर्ड में है वह है लुकिंग टैंप्लेट्स है ते सब थे और तब भी जो डिशिजन लिया तब स्पीकर नहीं लिया उसमें सरकार का कोई लेंदेन नहीं रहता है क्योंकि स्पीकर का दिकारक्षेत रहे तो 26 जुलाई 1974 को एक घटना हुआ था उसमें तो डैगर लाया था तो कुछ लोग हमारे करमचार जाहिल भी हो गए थे सेमी कॉंशियस हो गए थे तो उस ताइमी स्पीकर ही जो कुछ भी खदम उठाना था जो कुछ भी कारवाई करना था माने स्पीकर ही क्या तो इक स्पीकर के इदिकार सेक्टर में है 26 नवंबर 1974 फिर हुआ था एक्स्प्लोजिवल आया गया था उन लोगों को पास भी दिया गया था तो विस्टर्स गैलरी तक आये थे गैलरी में आये थे और तब भी स्पीकर ने कारवाई किया और 91 में जो हुआ है मैंने अलड़ी उल्ले किया हूं दो लोग जंप किया थ था तो जंप करके अंदर आये थे तो तब भी स्पीकर ने निर्णे लिया था मेरा कहना इतना ही है कि स्पीकर इधी कस्टूडिन आउँ हूँ आड़ इस पार्लिमेंट के पूरा एड्मिन्स्ट्रेशन स्पीकर के संध्यान में रहता है स्पीकर के इदिकार ख्षित में र तो इसलिए मैं इतना कहना चाहता हूं इसमें पॉलिटिसाइज मत करो सरकार जो स्पीकर के आदेशन सार और स्वयम जो घटना हम सब जो सता पक्ष के लोग भी जो देखे है सरकार की भी जो प्रमुक लोग उदर बैठे थे हैं हम लोग देखे हैं अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें